Geography ऑनलाइन क्लास में आपका स्वागत है। आज का टॉपिक है जल संसाधन, और जल संसाधन का हम लोग तीन पार्ट देख चुके हैं। आज हम लोग इसका चौथा पार्ट देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। बहुउद्देशीय नदी परियोजनाएं और समन्वित जल संसाधन प्रबंधन, इसके तहत हम लोग भारत के महत्वपूर्ण नदी परियोजना को देख रहे हैं और उसमें हम लोग बारह परियोजना को देख चुके हैं। आज हम लोग इन छह परियोजनाओं को देखेंगे और आज हम लोग उसमें आगे और देखेंगे बहुउद्देशीय नदी परियोजनाएं से लाभ, बहुउद्देशीय नदी परियोजनाएं से हानि, बहुउद्देशीय परियोजना के विरोध में कुछ प्रमुख आंदोलन। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोग देखेंगे परियोजना को। सबसे पहला वाला है मेटूर परियोजना। मेटूर परियोजना तमिलनाडु राज्य के सलेम डिस्ट्रिक्ट में स्थापित किया गया है। तमिलनाडु के सलेम जिला में है और यह कावेरी नदी पर बनाया गया है। और ये इसके तहत जो डैम बनाया गया है उसकी ऊंचाई पैंसठ मीटर है और इसका स्थापना उन्नीस सौ चौंतीस में हुआ है। ठीक है, आपको राज्य याद रखना है, कौन सा राज्य में है, तो तमिलनाडु राज्य में है और वहाँ पर सलेम डिस्ट्रिक्ट में है। ठीक, और कौन सा नदी में है, तो कावेरी नदी में है। और इसका ऊंचाई भी आप लोग याद कर लीजिएगा, पैंसठ मीटर है। ये जो डैम बनाया गया है उसके पीछे का जलाशय, यहाँ पर बांध है और बांध के पीछे ये जो जलाशय है, यहाँ भी देख सकते हैं, ये मेटूर का जो ये बांध के पीछे का ये जलाशय है। ठीक है, उसी का नाम है स्टेनली जलाशय। ठीक, मेटूर परियोजना के तहत जो बांध बनाया गया है, बांध के पीछे का जो जलाशय है उसका नाम है स्टेनली जलाशय। चलिए नेक्स्ट देखते हैं तिलैया बांध। ये तिलैया बांध जो है ये झारखंड में है और झारखंड के ये कोडरमा डिस्ट्रिक्ट में स्थापित है। ठीक, झारखंड के कोडरमा जिले में, और यह बराकर नदी में बनाया गया है। ठीक है, इसकी ऊंचाई तीस दशमलव दो आठ मीटर है। इसका जो स्थापना है उन्नीस सौ तिरपन में हुआ है।
और ये जो तिलैया बांध है, और भी हम लोग झारखंड में और भी बांध को देखेंगे तो ये दामोदर घाटी परियोजना के तहत ये बनाया गया था। ये याद रखना है कि झारखंड में ये झारखंड में ये डैम बनाया गया है और ये कोडरमा जिले में बनाया गया है। नदी भी याद रखना है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, कोनार बांध। ये भी दामोदर घाटी परियोजना के तहत बनाया गया बांध है। ये झारखंड के हजारीबाग में बनाया गया है। ठीक है, झारखंड राज्य के हजारीबाग डिस्ट्रिक्ट में, और यह कोनार नदी पर बनाया गया है। ठीक, नदी के नाम पर ही बांध का नाम भी कोनार बांध रखा गया है, वो याद हो जाएगा। ऊंचाई इसका अड़तालीस दशमलव सात सात मीटर है और इसका जो स्थापना वर्ष है वो उन्नीस सौ पचपन है। ठीक है, एक चीज़ ध्यान दीजिएगा, झारखंड में हम लोग जितना भी बांध को देखेंगे सबका स्थापना दो दो साल के अंतराल में हुआ है। इससे पहले वाला हम लोग तिरपन देखे थे, इसमें हम लोग देख रहे हैं उन्नीस सौ पचपन है, मतलब दो साल का अंतराल है। ठीक, झारखंड आप लोग देख लीजिएगा, ये झारखंड राज्य है और झारखंड राज्य की ये ये हजारीबाग डिस्ट्रिक्ट में बनाया गया है। ठीक, ये याद रखिएगा। नेक्स्ट है मैथन बांध। मैथन बांध भी दामोदर घाटी परियोजना के तहत बनाया गया है और यह झारखंड के धनबाद जिले में स्थित है। झारखंड के धनबाद जिले में, झारखंड तो हम लोग जान रहे हैं, तो जिला भी आपको याद रखना है, झारखंड का धनबाद जिला। और यह किस नदी पर है? तो यह बराकर नदी पर बनाया गया डैम है और इसकी ऊंचाई 50 मीटर है और स्थापना इसका उन्नीस सौ सत्तावन है। इससे पहले हम आप लोग को बता चुके हैं कि दो दो साल के अंतराल में बना है। इससे पहले वाला हम लोग पचपन में देखे थे, इसमें हम लोग देख रहे हैं उन्नीस सौ सत्तावन। इसमें भी आप लोग देख लीजिएगा कि झारखंड के कहाँ पर धनबाद है। ठीक, नेक्स्ट देखते हैं पंचेत बांध। पंचेत बांध भी दामोदर घाटी परियोजना के तहत बनाया गया बांध है और यह झारखंड के धनबाद जिले में है और यह दामोदर नदी में स्थित है। ठीक, झारखंड के धनबाद में है और यह दामोदर नदी में स्थापित किया गया है। इसकी ऊंचाई है 45 मीटर, स्थापना वर्ष उन्नीस सौ उनसठ। ठीक, उन्नीस सौ उनसठ। इससे पहले वाला हम लोग देखे थे, दो साल पहले था उन्नीस सौ सत्तावन और इसमें हम लोग देख रहे हैं उन्नीस सौ उनसठ।
चलिए नेक्स्ट देखते हैं नरोरा परियोजना। ठीक, हम लोग इससे पहले झारखंड देख रहे थे, झारखंड का चार हम लोग परियोजना देख लिए, चार बांध देख लिए हैं। अभी हम लोग देख रहे हैं नरोरा परियोजना। नरोरा परियोजना जो है ये उत्तर प्रदेश के बुलंदशहर में स्थापित है, उत्तर प्रदेश के बुलंदशहर में, और यह गंगा नदी पर बनाया गया है। गंगा नदी पर यह डायरेक्ट नहीं बनाया गया है, गंगा नदी से एक नहर निकाला गया है और उस पर यह नरोरा परियोजना स्थापित है। ठीक है, और ये जो उसके तहत जो आ, डैम बनाया गया है वो हो नाभिकीय विद्युत संयंत्र जो स्थापित किया गया है नरोरा में, उसको ये जल प्रदान करते हैं। ठीक है, इसका स्थापना उन्नीस सौ सड़सठ में हुआ है। ठीक है, स्थापना इसका उन्नीस सौ सड़सठ में हुआ है। ठीक, इसको देख लीजिएगा मैप में, मैप में ये उत्तर प्रदेश है और उत्तर प्रदेश का ये बुलंदशहर क्षेत्र है। ठीक है, यहाँ पर नरोरा परियोजना स्थापित किया गया है। ये मैप में दर्शाने के लिए बहुत ज़्यादा आता है नरोरा, इसलिए इसको याद रखिएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं हम लोग। जितना भी हम लोग अभी तक बांध देखे, जितना भी परियोजना हम लोग देखे, उसको यहाँ पर हम आप लोग के लिए लिख दिए हैं। और जितना भी बांध जो है वो किस राज्य में स्थित है, वहाँ उसके सामने उसका राज्य का नाम है और उसके आगे है नदी। ठीक है, कौन सा राज्य में है और किस नदी पर है। जैसे हीराकुंड बांध ओडिशा राज्य में है और महानदी पर है। तो इस तरह से इसको आप लोग याद कर लोगे और इसको हो सके तो आप लोग अपना कॉपी में नोट डाउन कर लोगे। नेक्स्ट देखते हैं, ये जितना भी हम लोग डैम देखे या जितना भी परियोजना हम लोग देखे वो कहाँ पर स्थित है, एक साथ इसको इस तरह से मैप में हम आप लोग को बता रहे हैं, आप लोग इसको याद कर लोगे। ठीक है, बारी बारी से पिछले वाला वीडियो को देखोगे और फिर इसको देखोगे। बहुउद्देशीय नदी परियोजनाओं से लाभ और बहुउद्देशीय नदी परियोजना से हानि। सबसे पहले हम लोग लाभ को देखेंगे। तो पहला है सिंचाई में सुविधा, विद्युत उत्पादन, मनोरंजन, मछली पालन, उद्योगों के लिए जल, शहरों में जल सप्लाई, आंतरिक नौचालन। ये है बहुउद्देशीय नदी परियोजनाओं से होने वाले लाभ। अभी हम लोग देखेंगे बहुउद्देशीय नदी परियोजनाओं से होने वाली हानि। पहला है प्राकृतिक बहाव में अवरोध। दूसरा है जलाशय एवं नदी का तलछट कठोर हो जाना। तीसरा है बहुत बड़ा क्षेत्र जलमग्न हो जाना। चौथा है भूकंप की संभावना। पांचवा है लोगों का विस्थापन। छठा है अधिक सिंचाई से मृदा का लवणीकरण। तो यहाँ हम लोग इससे बहुउद्देशीय नदी परियोजना से होने वाले लाभ देखे और बहुउद्देशीय नदी परियोजना से होने वाले यहाँ हानि देखे। ठीक है, इसको आप लोग याद कर लोगे। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे बहुउद्देशीय परियोजना के विरोध में कुछ प्रमुख आंदोलन। ठीक है, इसके विरोध में कुछ प्रमुख आंदोलन चलाए गए हैं, तो उसको हम लोग यहाँ देखेंगे। पहले देखेंगे हम लोग नर्मदा बचाओ आंदोलन। ठीक, इसका कुछ कारण है जो हम लोग बारी बारी से देखेंगे। जैसे तीन राज्यों मतलब मध्य प्रदेश, गुजरात, महाराष्ट्र की सैंतीस हजार हेक्टेयर भूमि जलमग्न हो जाने की संभावना। ठीक, इसके बाद है 248 गांव के एक लाख से अधिक लोग, मतलब उसमें क्या है, अंठावन प्रतिशत लोग उसमें आदिवासी लोग हैं, के विस्थापित होने की संभावना। नेक्स्ट है आंदोलन की शुरुआत उन्नीस सौ अट्ठासी नवासी में। ठीक है, इसका जो शुरुआत है वो अट्ठासी, उन्नीस सौ अट्ठासी से नवासी के बीच में हुआ है। ठीक, इस आंदोलन में भाग लेने वाले कार्यकर्ता में मेधा पाटकर, ठीक, और अनिल पटेल और है अरुंधति राय और है एक बाबा आमटे। ठीक, ये लोग जो है, ये लोग इस आंदोलन के हिस्से हैं। ठीक है, मेधा पाटकर, अनिल पटेल, अरुंधति राय और बाबा आमटे। तो ये हम लोग देखें नर्मदा बचाओ आंदोलन, मतलब नर्मदा जो परियोजना है उसके तहत जो बांध बनाया जा रहा था उसके विरोध में ये आंदोलन चलाया गया है। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे टिहरी बांध आंदोलन। ये जो टिहरी बांध आंदोलन है उसके लिए Indian National Trust for Art and Cultural Heritage के रिपोर्ट के अनुसार, ठीक है, ये जो दिया गया है ये इस रिपोर्ट के अनुसार है कि यह बांध टिहरी कस्बे और उसके आसपास के तेईस गांव को पूर्ण रूप से तथा बहत्तर अन्य गांव को आंशिक रूप से जलमग्न कर देने की संभावना है। ठीक है, ये जो रिपोर्ट तैयार किया है उसके तहत ये दिया गया है। ठीक है, इसके तहत पचासी हजार छः सौ लोग विस्थापित हो जाने की संभावना। इस परियोजना से पाँच हजार दो सौ हेक्टेयर भूमि, जिसमें से सोलह सौ हेक्टेयर कृषि भूमि जलमग्न होने की संभावना है। और भूकंप होने की स्थिति में टिहरी बांध के टूटने का खतरा उत्पन्न होने की संभावना है, क्योंकि हम लोग जानते हैं ये जो टिहरी बांध है उत्तराखंड में है और वहाँ भूकंप का संभावना है। ठीक है, आंदोलन के मुख्य कार्यकर्ता है सुंदरलाल बहुगुणा और कई उसके साथ पर्यावरणविद भी शामिल थे। तो इस तरह से हम लोग बहुउद्देशीय nadi ghati Pariyojna के विरोध में जो आंदोलन चलाया गया है उसको भी हम लोग आज देख लिए हैं। तो इस तरह से ये जो बहुउद्देशीय परियोजना जो था वो हम लोग का समाप्त हो गया है। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग वर्षा जल संग्रहण को देखेंगे। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।